अच्छा how to reset interface software का interface आप कैसे reset करेंगे और कब करेंगे आप software का interface तब reset करेंगे जब आप software को open कर रहे हैं और आप उसमें देख रहे हैं ना toolbar आ रही है ना panels आ रहे हैं कुछ भी आपको नजर नहीं आ रहा तो ऐसा होगा भी आपको जब आप open करेंगे illustrator तो हो सकता है उसमें toolbar नहीं हो या panels वगारा नहीं हो तो आपने वो कैसे लेकर आने हैं यानि कोई भी चीज missing आपको नजर आ रही है तो आप कैसे लाएंगे इसके लिए आपने window menu पर click करने उसके बाद आपको एक workspace के नाम से option मिलेगा window menu में workspace option इस पर जब आप mouse लाएंगे तो आगे एक और window open होगी ये देखें workspace पर mouse लाए mouse लाने के बाद यहाँ पर एक और window आपके सामने आ रही है पहली चीज तो आपने देख लेनी है कि essentials के उपर tick होना चाहिए जैसे लगावा है अगर essential पर tick लगावा है तो फिर आप अगले step पर आएंगे अगर essential पर tick नहीं लगावा तो पहले आपने एक दफा essential के उपर click करना है ताके ये active हो जाए अगर essential पर click करने के बाद आपका interface reset हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं होता फिर आप दूसरा step perform करेंगे अभी मेरे पास stick लगावा है तो मैं दूसरा step perform कर रहा हूँ और दूसरा step क्या होगा कि हम reset essentials वाले option के उपर click करेंगे तो जैसे अभी देखेगा मैं इस पर click करूँगा ये 2-3 seconds में फॉरंसे बलकि अभी हो गया interface reset हो गया toolbar भी आगई है और तमाम panels भी आगए है तो ये चीज़ आपने mind में रखनी है ताके अगर आपको कोई interface खराब मिले तो पहली चीज़ आपने work space में जाकर interface reset कर देना है क्योंकि अगर interface आपका खराब होगा तो आपको problem आएंगे आपको panel यहाँ पर मिल रहा है toolbar किसी ने यहाँ set की हुई है अब आपको काम करने में problem थोड़ा सा आएगा इसकी मिसाल ऐसे ही है कि आप घर जाए आपके कमरे की setting ही change हुई हो आपकी मदर ने कर दी हो क्या होगा आपका ही कमरा है लेकिन आपको अपनी चीज़ें ढूंड़ने में मसला हो रहा होगा इसलिए interface reset का आपको option पता होना चाहिए अच्छे इसको हम जड़ा reset कर देते हैं